Hello friends, welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं लेकर आई हूँ कि किड्स के कुर्ता बनाने के लिए, किड्स का, किड्स गर्ल का कुर्ता बनाने के लिए about to nine to ten years kids girl का कुर्ता बनाने के लिए ड्राफ्ट कैसे क्रिएट करें। कुर्ती के लिए अगर ड्राफ्ट बना बनाया होता है तो कटिंग और मार्किंग बहुत ही ईजिली हो जाती है और इसलिए मैंने हाँ जिस, मुझे जिसका बनाना है उसकी मैंने सारी मेज़रमेंट्स ले ली हैं। आप देख सकते हैं लेंथ 28 इंच है, शॉर्ट कुर्ता है पटियाला के लिए, चेस्ट 29 इंच है, वेस्ट 25 है, हिप 31 है, शोल्डर 14 है। स्लीव हमारी फुल स्लीव बनेगी बट 12 इंच तक प्लेन आएगी, उसके बाद 5 इंच की डिज़ाइनर स्लीव लगेगी, उसमें अटैच होगी, तो ये फुल स्लीव आ जाएगी। फिलहाल हमें स्लीव जो कट करनी होगी वो 12 इंच की रहेगी। फ्रंट नेक हमारा साढ़े पाँच इंच है और बैक नेक साढ़े चार इंच है, फोर एंड हाफ इंच है। तो सबसे पहले हम कटिंग करेंगे कुर्ती के लिए। मैं यहाँ पर हाफ कटिंग करूँगी और फ्रंट का जो मैं बैक नेक के हिसाब से कटिंग करूँगी। इसमें एक नॉर्मल नेक जो होता है और राउंड नेक होगा, दोनों ही साइड में राउंड नेक होगा। तो मैं बैक नेक इसमें साढ़े चार इंच है, उसके हिसाब से मैं कटिंग करूँगी और इसी ड्राफ्ट को फ्रंट नेक, फ्रंट पैनल पे रख के उसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेकर के फैब्रिक पे मैं नेक कट कर लूँगी। फ्रंट नेक हमारा साढ़े पाँच इंच है और आर्म होल की गुलाई भी मैं इस ड्राफ्ट में बैक के हिसाब से लूँगी, बट मार्किंग मैं आपको दोनों की ही दिखाऊँगी। तो सबसे पहले हमारा शोल्डर है fourteen inch. Fourteen inch that means कि फोर्टीन का आधा कर लेंगे। मैंने बताया था अगर आपको नहीं आता है कैलकुलेशन तो फोर्टीन तक पकड़ें इंची टेप को ऐसे और ऐसे प्रेस करें। ये देखिए सेवन इंच पर आकर इंची टेप हमारा रुक गया। That means कि सेवन इंच हमारा शोल्डर हो गया। यहाँ से हम सेवन इंच पर शोल्डर मार्क कर लेंगे। ये सेवन इंच पर शोल्डर मार्क हो गया। नेक हमारा शोल्डर सेवन इंच पर शोल्डर है, यहाँ पर टू पॉइंट फाइव इंचेस पे हम मार्क करेंगे नेक के लिए, क्योंकि एट टू नाइन इयर्स या टेन इयर्स गर्ल्स के लिए हो रहा है ये, तो बहुत ज़्यादा ना हो जाए इसलिए मैं गला डीप मतलब बहुत ज़्यादा गला बहे ना, कंधे पे से उतरे ना, कंधा उसका उतरे ना, इसलिए मैंने इसे टू पॉइंट फाइव इंच पे ही रखा है। अभी ये स्टिचिंग होगी, उसमें पट्टी लगेगी तो ये थोड़ा सा और बढ़ जाएगा। यहाँ से मैं शोल्डर के पास हाफ इंच पे, हाफ इंच पे या वन सेंटीमीटर से अगर आप नापें तो वन सेंटीमीटर के आसपास थोड़ा सा शोल्डर को डाउन कर दूंगी ऐसे।
ये शोल्डर डाउन कर लिया मैंने। अब हम बैक नेक के हिसाब से काट रहे हैं तो यहाँ से बैक नेक साढ़े चार इंच, ये साढ़े चार इंच है, यहाँ पर मार्क करके इसे इस तरह से मिला लेंगे। इस तरह से किड्स का ही नहीं, अगर फुल मेज़रमेंट आपके पास है तो आप किसी बड़े का भी ऐसा सारा मेज़रमेंट लेकर के आप ड्राफ्ट क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। ये हमने सेवन इंच लिया था, सेवन इंच यहाँ पर भी हम सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर सेवन इंच नहीं, हम सेवन से किड्स के लिए है तो यहाँ पर हम सिक्स इंचेस पे मार्क कर लेंगे। सेवन इंच किड्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, सिक्स इंचेस पे मार्क कर लेंगे क्योंकि अंदर में हमें लूजिंग भी काफ़ी रखनी है। यहीं से हम चेस्ट की मार्किंग लेंगे। यहीं पर हमारा चेस्ट है ट्वेंटी नाइन इंच। अगेन मैं आपको बताऊंगी ट्वेंटी नाइन इंच है। आपको ट्वेंटी नाइन का फोर पार्ट करने में दिक्कत होगी तो इंची टेप से हाफ कर लीजिए एंड then एक बार और हाफ कर लीजिए। ये हमारा आ जाएगा eight point five inches, sorry friend seven point five inches. Seven point five inches हमारा चेस्ट आ गया। यहाँ पर इसमें हम लूजिंग रखेंगे, डेढ़ इंच की लूजिंग है, ये पूरा हमारा यहाँ तक आ जाएगा ऑलरेडी जो भी हमने लिया है। आप और ज़्यादा लूजिंग रखना चाहें तो और ज़्यादा लूजिंग रख सकते हैं। मैं यहाँ से ये डेढ़ इंच की लूजिंग रख रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ से सिक्स इंचेस पर, साढ़े पाँच या छः इंचेस पर हम, मैं यहाँ साढ़े पाँच इंच पर वेस्ट की मार्किंग करूँगी। इस पॉइंट से साढ़े पाँच इंच पर वेस्ट वेस्ट की मार्किंग, ये किड्स के लिए है इसलिए साढ़े पाँच इंच पर वेस्ट की मार्किंग कर रहे हैं। अदरवाइज साढ़े छः या सात इंच पर बड़ों के लिए हम वेस्ट के लिए मार्किंग करते हैं आर्म होल के पास से, चेस्ट के पास से। तो वेस्ट हमारा है twenty five inch, twenty five inch that means कि ट्वेंटी फाइव वेस्ट है तो ट्वेंटी फाइव का आधा हमारा होता है twelve point five, twelve point five होता है। ट्वेल्व पॉइंट फाइव का भी आधा करेंगे क्योंकि हम फोर फोल्ड पे मार्किंग कर रहे हैं। तो ये अभी हाफ हुआ, इसका हाफ हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव, सवा छः मतलब कि, तो सवा छः इंच पर हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे। ये देखिए, ये है यहाँ पर हमारा वेस्ट आ रहा है। इसमें डेढ़ इंच की लूजिंग रख लेंगे।
ये लूजिंग रख ली हमने। इस पॉइंट को हम बिल्कुल ऐसे तिरछा कभी ना मिलाएं। ये जो आप ऐसे मिला देते हैं बहुत से लोग, ऐसा कभी ना मिलाएं, बहुत गलत तरीका है मिलाने का। यहाँ से बिल्कुल हल्का सा, ये देखिए ऐसा हल्का सा स्लोप लीजिए, बिल्कुल हल्का सा, हाफ इंच से भी कम है ये स्लोप, हाफ सेंटीमीटर के आसपास है ये स्लोप, हाफ सेंटीमीटर के आसपास ऐसा हल्का सा बस स्लोप लीजिए। किड्स का हो या बड़ों का हो, हल्का सा स्लोप लेना, लेने से बहुत अच्छी फिटिंग आ जाती है। ये देखिए, ये हमारी वेस्ट की मार्किंग हो गई। देन यहाँ से वेस्ट के पास से फिर हम साढ़े पाँच इंच पे एक निशान बना लेंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर हमें हिप की मार्किंग करनी है। हिप है हमारा थर्टी इंच, थर्टी वन है, हम थर्टी लेकर चलते हैं, उसमें हम टू इंच की लूजिंग रख लेंगे। That means कि थर्टी लेंगे तो फिफ्टीन इंच हो गया हमारा हाफ, और फोल्ड फोर करेंगे तो seven point five inch. Seven point five inch में हम टू इंच की लूजिंग रखेंगे, हमारा हो जाएगा नाइन पॉइंट फाइव। यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं हिप का। अब यहाँ से ये हम बिल्कुल हल्का हल्का ऐसे डॉट डॉट लेकर के हल्का सा कर्व यहाँ भी ले रहे हैं हम। मैं आपको दिखा दूँ, मैं यहाँ पर हल्का सा ये देखिए, ये स्ट्रेट लाइन ऐसे आ जाएगी। ये मैंने हल्का सा कर्व लेकर के हिप को मिला दिया, ठीक है। ये हमारी टोटल मार्किंग हो गई। अब यहाँ से हमें बैक के आर्म होल की गोलाई करनी है, तो इस जगह से किड्स के लिए बना रहे हैं तो वन इंच से थोड़ा सा कम हम मार्क करके यहाँ से हम ये वन इंच से थोड़ा सा कम हमने यहाँ से मार्क किया है, ये हम इस तरह से गोलाई ले लेंगे, ठीक है। और अगर हमें फ्रंट की गोलाई करनी होगी तो यहाँ से हम हाफ इंच से थोड़ा सा कम मार्क कर लेंगे और इसी को हम ऐसे मिला देंगे इस लाइन को। और फिर यहाँ से हम सिमिलरली वन इंच से थोड़ा सा कम मार्क करते हुए ये गोलाई यहाँ से ले लेंगे ऐसे। तो ये हमारी फ्रंट की मार्किंग हो जाएगी। यहाँ पे मैं सिर्फ बैक की मार्किंग कर रही हूँ। ये हमारी पूरी कटिंग हो गई है। बैक के नेक के लिए राउंड शेप ही रहेगा, तो राउंड शेप नॉर्मली अगर आप ड्राफ्ट बनाते हैं तो उसमें राउंड शेप ही बनाकर रखें छोटे गले का। और आपको फिर बाद में जैसे फ्यूचर में कभी ड्राफ्ट की ज़रूरत पड़ती है और जो जैसा नेक बोलता है उसके अकॉर्डिंग आप नेक कट कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो ये हमारा फाइनल ड्राफ्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसको कट करते हैं।
ये जो हमने लूजिंग रखी थी यहाँ पे, ये लूजिंग वाले एरिया से काटेंगे। ये हमारा फिटिंग वाला एरिया था। मैं यहाँ लूजिंग वाले एरिया से ही काटूँगी ताकि मैं डायरेक्ट ड्राफ्ट रखूँ और लूजिंग के साथ फैब्रिक कट कर लूँ। ये देखिए, इस तरह से ये हमारा ड्राफ्ट कितने बहुत ही अच्छे से कट हो गया है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मेरा ये जो कार्डबोर्ड था ये थोड़ा सा कम पड़ा है हिप के पास। तो हिप के पास मैं जब कटिंग करूँगी तो एक इंच के आसपास मैं यहाँ पर फैब्रिक को इस तरह से बढ़ाकर फैब्रिक को फैब्रिक पे मार्किंग बढ़ाकर यहाँ पे जैसे ऐसा फैब्रिक आएगा, फैब्रिक पे जब मैं इसे रखूँगी तो इस जगह से, इस शेप के पास से मैं फैब्रिक पे इतनी मार्किंग बढ़ा लूँगी। ये तो ये हमारा यहाँ से ये शेप आएगा। तो जब भी आप ड्राफ्ट क्रिएट करें तो इसी सब अकॉर्डिंगली इसी के ड्राफ्ट क्रिएट करें। बहुत ही आसानी से, बहुत ही अच्छे से ड्राफ्ट क्रिएट हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये ड्राफ्ट की मार्किंग, ड्राफ्ट बनाने का पैटर्न कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching friends, please like, share and subscribe my YouTube channel.